हेलो एवरीवन, कैसे हैं? आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेड चीज़ रोल। इसको बनाना बहुत ही आसान है। ये देखिए, इसके लिए मैं ले लूँगी तीन बॉयल्ड आलू, जिसको मैंने घिस घिस लिया है और इसमें मैं डालूँगी कुछ मसाले। यहाँ है भुना जीरा पाउडर, फिर मैं इसमें डालूँगी ये कुटी हुई लाल मिर्च, फिर इसमें डालूँगी मैं चाट चाट मसाला डालूँगी, फिर नमक डालूँगी। स्वाद के अनुसार, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। फिर उसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा कटी हुई हरा मिर्च, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा प्याज। और देखिए, इस सबको मिक्स करने, मिक्स कर लूँगी मैं अपने हाथों से। और अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए ये कैसा दिखेगा। फिर इसमें मैं डालूँगी दो चीज़ चीज़ का क्यूब है ना, उसको मैं घिस ली हूँ, उसके बाद मैं इसको डालूँगी। इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद यहाँ देखिए मैं अपने हाथों में ऑयल लगा लूँगी थोड़ा सा। और ऑयल लगाने के बाद मैं इसको थोड़ा थोड़ा पतला छोटा छोटा लोई लेके पतला पतला करके मैं इसको बना लूँगी। देख रहे हैं जिस शेप में मैं बना रही हूँ, इसी शेप में मैं सा, सारे को बना के रख लूँगी। ये देखिए कैसे मैं बना रही हूँ, इसी तरह बनाना है। इसी तरह बना के मैं सारा सारा बना के एक साथ मैं इकट्ठा रख लूँगी। और इसके बाद मैं देखिए यहाँ पर लूँगी मैं मैं ब्रेड लूँगी। ये जितना भी आपका मन है उतना ब्रेड लीजिए। ब्रेड लेने के बाद उसका साइड कटिंग कर लेंगे। साइड कटिंग कर लेने के बाद ये देखिए यहाँ पे मैं सारा ब्रेड को मैं कटिंग करके रख ली हूँ। इसी तरह से साइड कटिंग पूरा कर लेंगे। और इसको मैं बेलन के सहायता से इसको जैसे रोटी बेलते हैं उसी से, उसी तरह मैं इसको बेलूँगी। और इसी तरह बेल, बेलते हुए मैं सारे सारे ब्रेड को मैं एक जगह बेल के रख लूँगी। और यहाँ मैंने मैदा और थोड़ा सा पानी डाल के पतला सा घोल बनाया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि गांठें न लगे। और यहाँ देखिए मैं ब्रेड के बीच में वो टिक्की को रख ली हूँ। फिर उसमें साइड से वो मैदा का वो घोल का थोड़ा सा लगा दूँगी बैटर। और इसको देखिए किस तरह से मोड़ना है, इस तरह से मोड़ते हुए उसको चिपका देंगे। ये खुला खुलेगा नहीं, अपने आप चिपक जाएगा अच्छे से। ये देखिए इस तरह से चिपका देना है। फिर इसको मैं इसको मैदे वाले डिप, मैदे वाले घोल में डिप करूँगी। डिप करने के बाद ये ये ब्रेड क्रम है, मैंने ब्रेड को, दो ब्रेड को अच्छे से मिक्सी में, मिक्सी कर लिया है। इस ब्रेड क्रम को ऐसे लगा दूँगी और लगाने के बाद इसको इसको साइड में करूँगी। आप चाहे तो इसी तरह ब्रेड क्रम में लगा के इसको फ्रीज़र में रख सकते हैं और जब भी कोई गेस्ट आए तो आप दे सकते हैं, लेकिन इसमें प्याज ना हो तभी आप फ्रिज में स्टोर करें। और यहाँ देखिए मैं तेल में दो दो करके डाल रही हूँ। मैं तेल ज़्यादा नहीं ली हूँ कि तेल गंदा हो जाएगा, आप चाहें तो ज़्यादा तेल डाल के ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैं दो दो ही करके फ्राई कर रही हूँ ताकि अच्छा बने।
ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। और इसे हाई फ्लेम पर ही बनाएँगे। लो फ्लेम करेंगे तो ये टूटने का डर है, इसलिए हाई बाद में आप मीडियम कर सकते हैं, लेकिन शुरू में हाई करेंगे। फिर इसको देखिए अलटते पलटते इसको पका लेना है। पकाने के बाद देखिए कलर कितना अच्छा आया है। अब इसे मैं देखिए निकाल लूँगी। और यहाँ देखिए कलर कितना सुंदर आया है। और यहाँ देखिए मैं सारे ब्रेड को फ्राई कर चुकी हूँ। देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ कितना अच्छा चीज़ी बना है। यकीन मानिए फ्रेंड, ये देखने में जितना टेस्टी है, खाने में उतना ही अच्छा है। अगर आप लोग को मेरा ये रेसिपी अच्छा लगे, लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। तब तक मैं मिलती हूँ अगले रेसिपी के में, तब तक के लिए बाय बाय।